मैं जब टीनेज टीनेज ईयर में हुआ करती थी, तब मैं हॉबीज़ मेरी जो हुआ करती थी वो थी राइटिंग। और राइटिंग में सबसे ज़्यादा या तो मैं डायरीज़ लिखा करती थी या तो पोएम्स लिखा करती थी। ये मेरी बेसिक हॉबीज़ हुआ करती थी, क्योंकि उन दिनों में उस टाइम पर कहने को तो दोस्त थे, लेकिन उसमें से कोई भी दोस्त कहलाने लायक नहीं था। मैं हमेशा अपने अकेलेपन में एक अलग ही दुनिया में जिया करती थी, जहाँ पे बस मैं ही हूँ और मेरे आसपास सब कुछ खुशी भरा माहौल है, सब कुछ बहुत हैप्पी है। सो, आज मैं अपनी शक्ल नहीं दिखाऊँगी और आज से मैंने ये मुहिम, एक छोटी सी मुहिम है जो मैंने स्टार्ट की है। मैंने उस टाइम पर जो फील किया और उस टाइम पर जो मेरी परिस्थितियाँ थी उसके अकॉर्डिंग मैंने बहुत सारी पोएम्स लिखी। उसमें से शायद आपको कुछ पोएम्स ऑफेंसिव लगे, कुछ शायद पोएम्स ऐसी लगे कि ओ ये एडल्ट्री है या कुछ है, जो भी है, मैं बस अपनी उन सारी पोएम्स को वॉइस देना चाहती हूँ और आज से मैं ये स्टार्ट कर रही हूँ। तो मेरी इस पोएम का नाम तो कुछ नहीं है, लेकिन आप में आप इस पोएम का नाम मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको ये पोएम पसंद आई। सो let's start. कहने को आज़ाद हूँ मैं, पर आज़ादी नहीं मिली। अगर यहाँ ज़िंदगी है तो बर्बादी भी है यहीं। सबकी है सोच अलग, सबकी निगाह है बेखबर। कहने को सब कुछ, फिर भी उदासी छाई है आसपास। क्यों दिल में एक आस है, dil ki baate ज़ुबां के पास है। सब कुछ पास है, फिर भी एक प्यास है। इंसान की चाहत के बिना ज़िंदगी अधूरी है, पर कुछ पाए बिना ज़िंदगी मजबूरी है। इंसान ने इंसान को बनाया है, इसे इसके साथ समाज भी आया है। जब इंसान खुद ही सब कुछ करता है तो क्यों समाज को पूछता है। कुछ ऐसा हाल मेरा भी है, समाज को देखूँ तो हर जगह अंधेरा ही है। इस अंधेरे में कभी उजाला हो, ऐसे भी कोई मेरी जिंदगी में हो। हर जगह एक डर रहता है, हर कोई ये दर्द भी सहता है। इस गर्म इस गम में ना मर जाऊँ यारो।
That's it it's गम में ना मर जाऊँ यारो। So thank you for listening to me. Thank you so much.